नमस्कार, मैं हूं PIYUSH VYAS, business and life growth coach. आज के वीडियो में आपका स्वागत है। सफलता की आपको आज मैं दो चाबी बताऊंगा। सबसे पहली चाबी है ड्रीम। ड्रीम मतलब सपना देखना। हम हर चीज का सपना देख सकते हैं और सपने देखना सबसे पहला स्टेप है। अगर आप सपने नहीं देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि जो चीज आपके हाथ में आने वाली है वो कैसी है। अगर आप सपना नहीं देखोगे तो आपको आइडिया ही नहीं आएगा कि उसका मूल्य क्या है। अगर आप ड्रीम नहीं देखोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि हैप्पीनेस क्या है। Yes, dreams are secret of happiness. जब तक आप सपने नहीं देखोगे आपको दिन रात एंथुजियाज्म नहीं आएगा, उत्साह नहीं आएगा, आप नर्वस हो जाओगे, फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। तो ड्रीम्स देखना हमारा हक है, ड्रीम्स देखना हमारा अधिकार है और सफलता की सबसे पहली जो चाबी है दैट इज ड्रीम. ड्रीमिंग, सपने देखो, जितने सपने देखने उतने देखो, लेकिन सपने देखने के बाद चाबी नंबर दो, की नंबर टू जो है that is work. Work, work की बात आते ही आधे लोग जो है, पौने लोग जो है, नाइन्टी परसेंट जो लोग है वो सपने ही देखते रहते हैं, काम नहीं कर पाते। ड्रीम्स के ऊपर वर्क करना बहुत जरूरी है। जो भी सपना आपने देखा उसके ऊपर आपको काम करना पड़ेगा, उसके ऊपर आपको मेहनत करनी पड़ेगी। हो सकता है कि उसके ऊपर आपको मजदूरी करनी पड़ेगी, क्योंकि वो ड्रीम को सक्सेस करने के लिए, उसको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए आपको वर्क मोड पे आना पड़ेगा। जब तक आप आपके वर्क मोड पे नहीं आते, आपके ड्रीम्स रियलिटी में कन्वर्ट नहीं होंगे और सक्सेस आपके कदम नहीं चूमेगा। ड्रीम्स देखना एक अलग बात है और वर्क करना एक अलग बात है। सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट लोग ऐसे हैं जो ड्रीम्स देखते हैं लेकिन वर्क नहीं कर पाते। वर्क करना मतलब आपको हर चीज बारीकी से करनी पड़ेगी, हर चीजों पे काम करना पड़ेगा, लोगों को मिलना पड़ेगा। हो सकता है कि आपको वर्क में पेपर वर्क करना पड़ेगा, हो सकता है कि आपको वर्क के दौरान लोगों को मिल के उनको यू नो खाली खाली तारीफ करने के लिए भी, आपके काम निकलवाने के लिए भी वो काम करना पड़ेगा। वो भी एक वर्क का एक पार्टी है। वर्क का मतलब ये है मीटिंग्स करना, कम्युनिकेट करना, लोगों के साथ बातचीत करना।
वर्क का मतलब ये है कि जो प्रोजेक्ट या जो भी ड्रीम आप लेके चल रहे हो उसके ऊपर कंटिन्यूअस काम करना, 10 घंटे, 12 घंटे, 15 घंटे, क्योंकि आपको आपका ड्रीम जो है उसको रियलिटी में कन्वर्ट करना है। इसीलिए वर्क मोड पे आना बहुत जरूरी है। दोस्तों, आज का मेरा जो वीडियो है वो खास उन लोगों के लिए है जो वर्क मोड पे नहीं आते। वर्क मोड पे आने से पहले ही वो ड्रीम वर्ल्ड में ही अपनी ज़िंदगी, अपने गोल्स को चलाते रहते हैं और वो वर्क मोड में आने से डरते हैं और वर्क मोड पे आने से उनका, उनका जो, जो रियलिटी है वो पता चलता है कि ये वर्क नहीं कर पाएगा और ये वर्क मोड पे ये बंदा नहीं चलेगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वर्क मोड के ऊपर कुछ भी नहीं कर पाते, जो वर्क मोड में बहुत पीछे है, काम को हाथ में लेने से कतराते हैं, काम को हाथ में लेने से डरते हैं, काम को चालू करने से पहले उनके दिमाग में एक नेगेटिविटी फैल जाती है और वो काम से दूर भागते हैं। काम से दूर मत भागिए, वर्क से दूर मत भागिए। वो कहते हैं ना, वर्क इज वर्शिप। तो आज की आपको दो चाबी याद रखनी है। Number one is dream and number two is work. Dream plus work is equal to success. सफलता प्राप्त करनी है तो ये दो ही चाबी आपको जीवन में याद रखनी है और इसी को फॉलो करना है। देखते रहिए वीडियोस, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। See you again with a new video. Bye bye. Take care.